साई की बात। बच्चे, बहुत जल्द तुम अपने नए घर में प्रवेश करोगे मेरे बच्चे, बहुत जल्द। तुम्हारे घर का सपना, खुद के घर का सपना, बहुत प्यारा सा आशियाना, तुम्हारे सपनों का घर बस होने वाला है तैयार। अब तुम उसमें जाने भी वाले हो बहुत जल्द। बस कुछ ही क्षण रह गया है, या समझ लो कुछ ही साल रह गए हैं, बस। तुम्हें अब अपने घर में जाना ही जाना है मेरे बच्चे। अब तुम्हें तुम्हारे घर में जाने से कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए। अब तुम्हारा घर हो गया है तैयार तुम्हारे लिए, सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए। तुमने जो मुझसे मन्नत मांगी थी ना शिरडी आकर घर के लिए, वो पूरी होने जा रही है मेरे बच्चे। बस तुम याद रखना कि जो तुमने मुझसे इस मन्नत के बदले कुछ करने को कहा था, वो तुम्हें करना होगा। करोगे ना? जो तुमने मुझसे कहा था वो तुम याद रखना, और जो मैंने कहा था वो मैं कर रहा हूँ मेरे बच्चे। और सुनो, भले ही इंसान कैसा भी हो, कैसा भी हो, लेकिन उसके अंदर ना कहीं ना कहीं नम्रता ज़रूर होती है। चाहे वो कितना भी कठोर हो, कितना भी सख्त क्यों ना हो, लेकिन उसके अंदर कहीं ना कहीं ना नम्रता, इंसानियत होती होती है। बस उसे देखने की ज़रूरत है, उस नज़र से जो नज़रें ना तुम देख नहीं पा रहे हो। मुझे मालूम है कि उस इंसान ने तुम्हारे साथ कुछ अच्छा नहीं किया, लेकिन अपने मन में ना किसी के लिए गलत विचार मत लाओ, अपने कर्मों में गलत मत लाओ। कभी मन में अगर गलत विचार आ भी गया ना तो अपने कर्मों में मत लेके आना, क्योंकि कर्मों में आने से ना उस ऊपर वाले के पास हिसाब पहुँच जाता है। क्योंकि मेरे बच्चे, तुम्हारे लिखने करने में, मिटाने में, चीज़ें करने में गलतियाँ हो सकती हैं, लेकिन जो उसका हिसाब का रजिस्टर है ना, उसमें कभी गलती नहीं हो सकती, उसमें कभी भूल चूक नहीं हो सकती। तुम्हें लगता है कि कोई तुम्हें नहीं देख रहा, चाहे तुम अकेले में कुछ ना कर लो, लेकिन वो ऊपर वाला है ना, उसका कैमरा हमेशा चालू रहता है। वो हमेशा सब कुछ देखता है, चारों तरफ से सब कुछ देख रहा होता है। तुम्हारे आसपास वो हमेशा होता है, अदृश्य रूप में। हर एक चीज़ का हिसाब उसके पास होता है, हर एक चीज़ का। और तुम्हें लग रहा है ना कि तुम घबरा रहे हो, घबराओ मत। तुम्हारा बस मन बदल रहा है तुम्हारी भक्ति की तरफ। तुम्हारा मन इतना बदल चुका है ना कि तुम भक्ति की तरफ आगे बढ़ चुके हो, क्योंकि तुमने जो संकल्प लिया है ना वो पूरा होगा, और उतने ही दिनों में होगा जितने दिनों का तुमने चाहा है। बस तुम उतने दिन ना किसी के लिए भी अपने मन में गलत विचार, गलत भावनाएं ये बिल्कुल मत लेके आना। कोशिश करना कि तुम बस मेरे ध्यान में ही लीन रहो। कभी भी अपने मुख पर अपशब्द लेके मत आना। कम से कम बोलने की कोशिश करना, जितना कम बोलोगे उतना अच्छा रहेगा। बस मन में जाप करते रहो, तुम्हारे मन में गलत विचार आएंगे नहीं, नकारात्मक चीज़ें आएंगी नहीं। तुम कहते हो ना कि बाबा मन में गलत विचार आ जाते हैं, नकारात्मक चीज़ें आ जाती हैं, ना चाहते हुए भी। जब तुम मेरा नाम जाप करोगे ना तो तुम्हारा मन इतना पवित्र हो जाएगा ना कि नकारात्मक ऊर्जा चाहेगी ना तब भी वो तुम्हारे आसपास भटक नहीं पाएगी। बस तुम नाम जाप करते रहो, लगातार मेरा नाम जाप करो। समस्या जो है वो हो जाएगी सही, चिंता मत करो, और सब कुछ बहुत अच्छे से होगा, विश्वास करो।
और जो निंदा करने वाले लोग हैं ना तुम्हारे आसपास, वो अपने आप तुम्हारे जीवन से हट जाएँगे। मैं उन्हें हटा दूँगा। तुम्हें कुछ भी करने की ना ज़रूरत नहीं है। सब कुछ मैं करूँगा। और तुम्हें मेरी भक्ति पर शक क्यों हो रहा है? हाँ, सिर्फ़ इसलिए कि तुम्हें लोगों ने बताया गया है कि तुम मेरे पास, तुम खुद चल के नहीं आए, कोई तुम्हें लेके गया था मेरे पास, तब जाकर तुम भक्ति के मार्ग में जुड़े हो, इसलिए शक होता है। अरे नहीं मेरे बच्चे, देखो हर चीज़ का तरीका होता है। मैं अपने पास तुम्हें एकदम से नहीं बुला सकता, मैं किसी को भी नहीं बुलाता। हर बच्चे को मैं कोई ना कोई संकेत देकर, कोई ना कोई संदेश भेजकर, किसी ना किसी बच्चे के माध्यम से अपने पास बुलवाता हूँ। मेरे हर चीज़ को बुलाने का, इंसानों को बुलाने का, अपने बच्चों को बुलाने का अलग अलग तरीका है, चीज़ों को बुलाने का तरीका है। बल्कि इंसान क्या, पशु पक्षी भी अगर मेरे पास आते हैं ना, तो वो भी किसी ना किसी तरीके से आते हैं। मैं कोई ना कोई ऐसे लीला करता हूँ ना कि उन्हें मेरे पास आना ही होता है मेरी चौखट पर। तुमने कभी देखा है मेरे मंदिर में कुछ बंदर को, कुत्ते को, गाय को, पशु पक्षी को आते हुए? तो वो यूँ ही नहीं आते, वो मेरे दर्शन पाते हैं क्योंकि मैं उन्हें बुलाता हूँ, क्योंकि उनके कर्मों में मैं लिखता हूँ कि वो मेरे पास आएँ, मेरे दर्शन करें और अपने जो जन्म है ना उसे काटे, अपने कर्मों को काटे, जिससे कि वो और आगे जा सके और अच्छा कर सके, मेरा नाम जाप कर सके। तुमने कई बार देखा होगा ना किसी न किसी पशु पक्षी को कि जब भी मेरी आरती चल रही होती है उस वक्त वो वहीं बैठे रहते हैं, पूरी आरती सुनते हैं। तुम्हें क्या लगता है उनके अंदर समझ नहीं? ईश्वर सबको बहुत प्यार करते हैं और ईश्वर को सब याद करते हैं, चाहे वो पशु हो, पक्षी हो, कोई भी हो। वैसे तो प्राणी में मस्तिष्क है, लेकिन पशु पक्षियों के पास में नहीं है। लेकिन हाँ, उतना ज़रूर है कि वो उस ऊपर वाले को याद ज़रूर कर सकें और वो याद करते हैं। उनके अंदर भी भावनाएँ होती हैं, ऐसा नहीं कि भावनाएँ नहीं होती, वो बोलते नहीं हैं, लेकिन उनके अंदर जो भावनाएँ हैं ना वो तुम समझ नहीं सकते। उनके अंदर भी भावनाएँ हैं, वो भी रोते हैं, वो भी हंसते हैं, उन्हें भी चीज़ें याद रहती हैं, ऐसा कुछ नहीं है। बस उनके हाथ बंधे हुए हैं कि वो बोल नहीं सकते। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो उन्हें प्रकृति से मिली हुई हैं, तो उसमें वो कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। बस वही चीज़ें हैं मेरे बच्चे, वही तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। और सुनो, तुम्हें लगता है कि जिस इंसान ने तुम्हें मुझ तक पहुँचाया है और तुम उसके ऋणी बन गए हो, तो सुनो मेरी बात को, उसका तुम्हें पहुँचाने का बस इतना ही तरीका था, इतना ही माध्यम था, उसको उसके कर्ज़ों का फल मिल चुका है, क्योंकि उसने जो तुम्हें वहाँ तक पहुँचाया, उसके जो कर्म थे वो मैंने काटे हैं, तो तुम्हारे ऊपर उसका कोई ऋण नहीं, कोई कर्जा नहीं। वो कर्ज कब का चुक चुका है, कब का, जब उसने तुम्हें जोड़ा था ना, मेरे से, तो मैंने उसका ऋण तभी चुका दिया था, उसे आशीर्वाद देकर, क्योंकि उसके जो पुराने कर्म थे ना, वो मैंने नष्ट कर दिए थे। तो परेशान क्यों हो रहे हो? तुम किसी के ऋणी नहीं हो, बिल्कुल भी नहीं हो। बस लोग तुम्हें ठेस पहुंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तुम हो कि बस परेशान हो जाते हो। परेशान मत हुआ करो, ये इस दुनिया का काम है कहना। और मैंने तुम्हें दो कान क्यों दिए हैं? क्यों दिए हैं बोलो? सिर्फ इसलिए ना कि बेमतलब की चीज़ों को, बेफालतू की चीज़ों को ना एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। यही चाहता हूँ मैं तुमसे। ये नहीं कि सारी बातों को तुम एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। मैं तुमसे कह रहा हूँ तो एक कान से सुनो और दूसरे कान से निकाल दो। तुम्हें देखना है कि किसकी बातों को तुम्हें अंदर रखना है और किन लोगों की बातों को तुम्हें ध्यान नहीं देना है। दोनों में अंतर है। ऐसा नहीं कि मैं तुमसे कुछ कहता हूँ तो मेरी बातों को भी सुन के तुम नज़रअंदाज कर दो, वो नहीं करना तुम्हें। समझदारी लाओ अपने अंदर। और मैंने एक मुख क्यों दिया है, एक ज़ुबान क्यों दी है कि कम बोलो, जितना हो सके कम बोलो, पर वहीं बोलो जहाँ ज़रूरत है, जहाँ तुम्हें लगे कि हाँ तुम्हारे साथ अन्याय हो रहा है, वहाँ अपनी आवाज़ उठाओ। जहाँ तुम्हें लगे कि वहाँ समझदारी की बात करनी है, वहाँ ज़ुबान खोलो। तुम जानते हो कि जो इंसान चुप रहता है ना, वो एक कोने में बैठकर सबको देखता है, सबको वो देखता है कि वो क्या कर रहे हैं, सबको समझने की कोशिश करता है। और जब वो एक बार बोलता है ना, तो ऐसी चीज़ों को बोलता है जो अर्थ वाली हो, जो सबके दिल को छू जाए। वो कम बोलेगा लेकिन बोलेगा ऐसा कि वो बहुत अलग होता है, जो सबके दिल को छू जाता है। और जो बोलने वाले लोग हैं ना, वो बोलते ही रहते हैं, बोलते ही रहते हैं। लेकिन जो चुप रहता है ना, वो सबको पहले समझता है, सबके व्यवहार को समझता है कि कौन कैसा है, कौन कैसा नहीं है, सबको वो देखता है। उसके बाद ही वो सबके सामने वैसा ही प्रदर्शित होता है जैसा कि उसे होना है। और उसका आकर्षण ही अलग होता है, क्योंकि जो इंसान कम बोलता है ना, उसका आकर्षण बहुत अच्छा होता है, बहुत खिंचाव वाला होता है और सबको आकर्षित करता है। तो मैं तुम्हें भी ना वो चीज़ बोलना चाहता हूँ, वही चीज़ करवाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम ज़्यादा मत बोला करो, कम से कम बोलने की आदत डाल लो और बस सबको देखो, सबके व्यक्तित्व को देखो कि कौन कैसा है, कौन कैसा नहीं है। फिर उसके हिसाब से अगर बोलोगे ना, चीज़ों को कम बोलोगे, तोल मोल कर शब्दों का प्रयोग करोगे, तो चीज़ें बहुत अच्छी हो जाएंगी, बहुत बेहतर हो जाएंगी। तुम देखना, तुम्हें खुद के अंदर बहुत सारे बदलाव लगने शुरू हो जाएंगे, खुद को तुम्हें अच्छा महसूस होगा। और जो लोग तुम्हारी कद्र नहीं करते, तुम्हारी अहमियत नहीं समझते ना, देखना धीरे धीरे कर कर वो तुम्हारी अहमियत और तुम्हारी कद्र करेंगे। जो आज तुम्हारी बात सुन के राज़ी नहीं ना, कल को वही तुम्हारी बातें सुनने को तैयार रहेंगे। कल को उन्हें अच्छा लगेगा तुम्हारे पास बैठना, तुम्हारे पास उठना, क्योंकि जो इंसान समझदार होता है ना, उसके पास हर कोई बैठना चाहता है, उसके पास से हर कोई सकारात्मकता लेना चाहता है, हर कोई। तो बस वो तुम काबिल बनो, अपने आप को इस काबिल बना लो कि तुम बन सकते हो। बस ये सीधे से साधारण से बन के रहने से कुछ नहीं होगा। समझदारी लाओ अपने अंदर, ये बहुत ज़रूरी है। और वैसे भी वक्त ने बहुत कुछ सिखाया है तुम्हें, कितना कुछ सीखे हो तुम, तो फिर आगे भी सीखो ना, उन्हीं चीज़ों से सीखो, अपने आप को समझदार बनाओ, सीखो।
खुश रहो। आज का मध्यान्ह साई संदेश समाप्त हुआ।